Good morning friends, welcome back to my channel. आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल shashi Lodhi vlogs में। और आप सब कैसे हो यह मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो आज मैं कुछ टिप्स लेकर आई हूँ, उनमें से जो भी टिप आपको अच्छा लगे वह कमेंट करके ज़रूर बताना। तो सबसे पहला हमारा टिप है ये सेफ्टी पिन से। कहीं हम जाते हैं ट्रैवलिंग में या फिर घर पर भी हमारी ये सेफ्टी पिन रहती हैं सही, तो एक एक करके रखते हैं तो क्या होता है ना, इधर उधर गुम जाती हैं। तो एक जगह पर सेफ्टी ये पिन अच्छे से एक जगह पर रहें तो एक सेफ्टी पिन के अंदर सारी पिन्स इस तरह से डाल दीजिए और एक जगह पर रख दीजिए। तो क्या होगा ना, अगली बार से जब भी हमारी सेफ्टी पिन की ज़रूरत पड़ेगी तो हमें एक जगह पर सारी सेफ्टी पिन्स मिल जाएंगी, कहीं बिल्कुल भी गुमेंगी नहीं। और नेक्स्ट स्टेप है हमारी ये ग्रेप्स से लेकर। कभी-कभी क्या होता है ना कि ज़्यादा क्वांटिटी में हमारे पास ग्रेप्स आ जाते हैं, तो इतने खिलते तो है नहीं है, तो किसी भी बर्तन में या टोकरी में रखे हुए होते हैं हमारे ग्रेप्स, तो क्या होता है ना, ख़राब होने लगते हैं ग्रेप्स। तो आपको क्या करना है ना, ग्रेप्स ख़राब ना हो इसके लिए आपको कोई भी धागा ले लीजिए और धागे की मदद से आप अच्छे से इनमें ग्रेप्स की ये जड़ें होती हैं ना, इनको अच्छे से फंसा दीजिए और गठान बांध दीजिए। और जहाँ भी आप हैंग करना चाहें वहाँ पर आप हैंग कर दीजिए। और हमारे ग्रेप्स इससे होगा ये कि बिल्कुल भी हमारे ग्रेप्स तीन से चार दिन तक चलेंगे, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। जब हमारी किसी प्लेट्स में या टोकरी में ग्रेप्स रखे हुए होते हैं तो बहुत जल्दी वो ख़राब होने लगते हैं। तो इस तरह से आप किसी भी जगह पर किचन में या कहीं पर भी आप हैंग करके रख सकते हैं। और फ्रिज में रखेंगे तो क्या होता है ना, काफ़ी ज़्यादा ठंडे हो जाते हैं। फ्रिज में नहीं रखना है आपको ग्रेप्स, तो इस तरह से ज़रूर रखिएगा, बिल्कुल भी हमारे ग्रेप्स ख़राब नहीं होंगे। और नेक्स्ट स्टेप है हमारे कपड़ों से लेकर। क्या होता है, अभी सर्दियों का टाइम है तो धूप काफ़ी कम निकलती है और सीलन की वजह से हमारे कपड़ों में स्मेल आने लगती है। तो क्या होना करना है आपको, डिटॉल इस तरह से आपको नहीं डालना है। आधा, आ, कम से कम आधा ढक्कन डिटॉल लीजिए और पानी में घोल लीजिए और इस घोल को कपड़ों के ऊपर डाल दीजिए निचोड़ने से पहले, और इसमें बहुत ही अच्छी स्मेल आने लगेगी हमारे कपड़ों में और कीटाणु जम्स होते हैं वो भी पूरी तरह से निकल जाएंगे। तो ये ज़रूर करना और इसके बाद आप सुखाने डाल दीजिएगा।
नेक्स्ट टिप हमारी ये क्लेचर्स से लेकर है। क्लेचर्स क्या होते हैं ना, इस तरह के हमारे घर में बच्चे होते हैं तो काफ़ी मात्रा में इस तरह के छोटे छोटे क्लेचर्स होते हैं और सेफ्टी पिंस होती हैं जो हमें डेली यूज़ करनी होती हैं। तो क्या करना है, आप कोई भी एक चूड़ी लीजिए, कोई भी जैसे रखी हुई चूड़ी होती है, ख़राब चूड़ी होती है जो हमें पहनना नहीं है, वो चूड़ी ले सकते हैं आप। और इस तरह से सारे जो हमारे क्लेचर्स होते हैं छोटे छोटे और सेफ्टी पिंस, तो इस, इस तरह से आप इनमें चूड़ी के अंदर डाल दीजिए। और चूड़ी को आप रखना चाहें किसी जगह पे तो रख सकते हैं, या फिर आप हैंग करना चाहें तो कहीं पर आप हैंग करके रख सकते हैं। और इस तरह के पतले पतले क्लेचर्स होते हैं, इनको भी आप इसमें हैंग कर दीजिए। हमारे सारे क्लेचर सेफ्टी पिंस इसके अंदर सेफ्टी से रहेंगे और कहीं गुमेंगे भी नहीं, और बहुत ही आसानी से हमें ये सारे क्लेचर्स मिल जाएंगे। तो यह ज़रूर आप फॉलो करिएगा। और नेक्स्ट टिप हमारी ये पेंसिल से लेकर है। ये देखिए काफ़ी छोटी पेंसिल हो गई है। तो क्या होता है ना, इन पेंसिलों को लिखने के बजाय हम फेंक देते हैं क्योंकि इनसे लिख ही नहीं सकते हैं, लिखने में काफ़ी प्रॉब्लम आती है। तो क्या करना है आपको, दूसरी पेन का ये कैप लीजिए और ये कैप हो रहा है ढीला और पेंसिल के अंदर जा रहा है, तो आप कोई भी फॉयल पेपर लीजिए, आप यूज किया हुआ फॉयल पेपर ले सकते हैं और कुछ फॉयल पेपर कट करके आप ये कैप है पेंसिल का उसमें डाल दीजिए, जिससे अंदर पेंसिल नहीं जाएगी। इस तरह से अच्छे से कर दीजिए अंदर फॉयल पेपर को। और कुछ फॉयल पेपर, ये हमारी पेंसिल ढीली हो रही है तो इस पर इस तरह से चढ़ा दीजिए और इसके कैप के अंदर डाल दीजिए। तो ये देखिए हमारी पेंसिल अब बड़ी हो चुकी है और अब इससे हमें लिखने में कोई दिक्कत नहीं होगी और कैप भी अच्छे से इसकी मदद से फंस चुका है। तो ये देखिए अब आसानी से हम लिख सकते हैं और हमारी पेंसिल वेस्ट नहीं जाएगी। तो इनमें से आज का हमारा कौन सा टिप्स अच्छा लगा यह मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना। और टिप कौन सा अच्छा लगा यह मुझे ज़रूर कमेंट करके बताना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।